वाला India A women versus Nepal women के बीच होने वाले आज के पहले एसीसी टी ट्वेंटी मैच के बारे में। देखो कल के दिन में भी मैंने आपको सॉरी परसों के दिन में भी मैंने एक वुमेन्स का मैच कवर किया था, अल्ट्रा मेगा क्लीन कराया हुआ था। इस मैच की भी आपको सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा जो भी मेरे पास होगा, कौन सी बल्लेबाज किस नंबर पे बल्लेबाजी खिलाएगी, कौन सी बॉलर कितने और बॉलिंग करके देने वाली है, इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, सभी चीज़ों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस आपको एक ही चीज़ का ध्यान देना है, ज़रूरी नहीं है कि फाइनल टीमों की वीडियो की लाइनअप आने के बाद जो भी हमारी फाइनल टीमों की हो, मैं इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए मैं अपने टेलीग्राम और चैनल को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जहां पे सेवेंटी फाइव थाउजेंड करीब सब्सक्राइबर यानी कि लोग पहले से फ्री में ज्वाइन है। आप भी ज्वाइन हो जाना। आगे आने वाला कोई भी मैच दस ओवर का बीस ओवर का जिसमें भी मैं अपने पैसे लगा रहा हूँ उसकी फाइनल टीम आपको यहीं पे मिल जाएगी। हमारे चैनल को आपको ज्वाइन होने के लिए करना कुछ भी नहीं है, आप हमारी जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसी के टाइटल को आप टच करोगे, आप सीधे सीधे हमारे डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे। सबसे ऊपर आपको लिंक पिन किया हुआ मिल जाएगा, ना मिले तो कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाना, सबसे पहला जो कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको लिंक मिल जाएगा। जैसे ही आप इस ब्लू लिंक के ऊपर टच करोगे आप सीधे सीधे हमारे चैनल को पहुंच जाओगे, नीचे आपको ज्वाइन का ऑप्शन मिल जाएगा। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, ये जो मैच है इंडिया ए वुमेन की टीम के जीतने के नाइन्टी परसेंट करीब चांसेस है। पूरा फोकस आपको इसी के प्लेयर्स के ऊपर करके चलना है। लेकिन अगर नेपाल की टीम पहले बॉलिंग कर रही है ना, अगर नेपाल की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो समझ जाना कि नेपाल के बॉलर्स भी अच्छा करके देंगे। आखिरी मैच नेपाल के बॉलर्स ने पाकिस्तान की टीम को ना के ना दसों विकेट गिरा दी है, यानी कि नेपाल की बॉलिंग काफ़ी अच्छी है। नेपाल की बल्लेबाजी इनको मात दे रही है, नेपाल की बॉलिंग ठीक ठाक है। अगर नेपाल की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो नेपाल के बॉलर्स को लेकर के चलना ज़रूर है ज़्यादा से ज़्यादा। नेपाल की टीम अगर पहले बल्लेबाजी कर रही है तो नेपाल के बल्लेबाजों को लेकर के चलना जो कि बॉलिंग भी कर पाए थोड़ा बहुत। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, ये जो मैच होने वाला है ये आपको माउंट कॉक स्टेडियम पर होने वाला है, जहाँ का एवरेज स्कोर एकदम लो लेवल का। अगर नेपाल की टीम पहले बल्लेबाजी करे तो सौ भी स्कोर नहीं बना पाएगी, मैं कहूँगा कि सत्तर रन करीब बना करके दे पाएगी मैक्सिमम। वहीं इंडिया ए वुमेन की टीम पहले बल्लेबाजी करे तो सौ से एक सौ बीस का स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। सबसे पहले यू छेत्री जो कि इंडिया ए वुमेन की टीम से ऐसा ओपनर आएगी, इस समय ऐसा विकेट कीपर खेलेगी, जरूरी प्लेयर रहेगी। ज्योति पांडे बल्लेबाजी में सेवन एथ नंबर करीब आएगी, किसी काम की नहीं है। सबसे पहले मैं इंडिया ए वुमेन की बात करूं तो देखो ये नेपाल की टीम बुरी तरीके से मैच हारने वाली है, यानी कि नेपाल के दसों विकेट गिरने वाले हैं। अगर नेपाल की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो हो सकता है कि इंडिया के भी छः सात विकेट गिर जाए, लेकिन अगर इंडिया की टीम चेजिंग कर रही है तो इंडिया के दो विकेट से ज़्यादा नहीं गिरने वाले। ये चीज़ को आपको ध्यान दे करके चलना है। एम कश्यप चार ओवर पूरा करेगी, स्पिनर है, जरूरी प्लेयर है। ती साधु बॉलिंग से ओपन तक करेगी, शुरू कर्स में दो ओवर दो ओवर आखिरी कर्स में चार ओवर पूरा करेगी। पी चोपड़ा ये भी तीन से चार ओवर पूरा करके देने वाली है। यहाँ से श्रेयंका पाटिल जिसने डेब्यू किया आखिरी मैच में, हमारा हमारी कैप थी और एक सौ वन नाइन्टी फाइव पॉइंट्स ला करके गए, क्योंकि वहाँ पे इसको पाँच पाँच विकेट मिल गए। उसके बाद यहाँ से बी अनुषा और यहाँ से के गौतम, ये दोनों आपको बॉलिंग से दो दो ओवर करके दिए हुई है पहले मैच है, लेकिन दोनों में से आपको किसी एक ही किसी एक ही प्लेयर को लेकर के चलना है, क्योंकि दोनों का मिला करके मैक्सिमम चार ओवर देखने को मिलेगा दोनों का मिला करके, यानी कि कोई एक ऐसी ज़रूर होगी जो कि फ्लॉप होगी। यहाँ से त्रिशा दोंगदी को लेकर के चलूँगा, तीसरे नंबर पर आपको बल्लेबाजी के लिए आएगी, तेजी से रन बना करके दे सकते हैं, इंडिया की समय की सबसे इनफॉर्म बल्लेबाज है। श्वेता श्रेवत जो कि इंडिया वुमेन की टीम ओर से कप्तानी कर रही है, ऐसा ओपनर आ रही है। उसके बाद यहाँ से यो क्षेत्र, इस तरीके के सेवन प्लेयर्स को मैं लेकर के चल रहा हूँ। अगर आप मान लो दी इलेवन ऐप का ऊपर टीम बना रहे हो या फिर इलेवन चैलेंजेस के फ्लैक्सी मोड के ऊपर या फिर लीग इलेवन के टेन और वन के कॉम्बिनेशन के ऊपर, तो वहाँ पे एक काम करना कि श्वेता श्रेवत बल्लेबाज को ना लेकर के भी अनुषा को लेकर के चल लेना, क्योंकि ये बॉलिंग भी आपको करके देगी और यहाँ पे लो स्कोरिंग गेम होगा, बॉलर्स ही आपको कमाल करके दे पाएंगे। सारे आपके हिसाब से मैं यही टीम लेकर के चलने वाला हूँ। सामने नेपाल की टीम के पास भी काफ़ी बॉलिंग ऑप्शन है, जिसमें के जोशी है जो कि चार ओवर पूरा करेगी, यहाँ से सीता राणा मगर है जो कि चार ओवर पूरा करेगी, बल्लेबाजी में भी ऐसा ओपनर आएगी, आई वर्मा बल्लेबाजी में भी फोर पे आएगी, बॉलिंग से भी चार ओवर पूरा करेगी। कविता कुंवर भी मेन बॉलर है, बल्लेबाजी में भी ऐसा ओपनर आएगी, बॉलिंग से भी तीन से चार ओवर करके देगी। आर छेत्री नेपाल की टीम ओर से कप्तानी कर रही है, बल्लेबाजी में भी सिक्स ओवर करीब आ जाएगी, बॉलिंग से ये भी तीन से चार ओवर करके देगी। एक कर्मा एक से दो ओवर करेगी, के यहाँ से महाराष्ट्र बॉलिंग नहीं करेगी, यानी कि इनके ये जो चार बॉलर्स है ये मेन है और एक यहाँ से के जोशी, ये पांच इनके मेन बॉलर्स हो सकते हैं कि आई कर्मा भी कई बार दो ओवर करीब बॉलिंग करते हैं, इनमें से किसी के ओवर कम करके। सीता राणा मगर, आई वर्मा, ये चारों जरूरी रहेंगे अगर नेपाल की टीम पहले बॉलिंग कर रही है। अगर नेपाल की टीम पहले बॉलिंग कर रही है ना तो ये चारों जरूरी रहने वाली है, क्योंकि चारों को मिलाकर के चौदह से पंद्रह ओवर आपको देखने को मिलने वाला है, जो कि काफ़ी ज़रूरी रहेगा। अब इसके बाद मैं यहाँ से लेकर के चलूँगा, जिसका नाम है यहाँ से देखो आप एक काम करके चल सकते हो, अगर नेपाल की टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो श्वेता सरावत को ना लेकर के के जोशी को लेकर के चलना। इस तरीके की फैंटेसी की टीम बना करके आप अपने पैसे लगा सकते हो अगर नेपाल की टीम पहले बॉलिंग कर रही है। अगर नेपाल की टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग कर रही है तो आप एक काम करके चलना कि यहाँ से आई वर्मा को निकाल लेना और यहाँ से श्वेता शेरावत को रख लेना। इस तरीके की फैंटेसी की टीम बना करके चल सकते हो। क्या वीसी मैं लेकर के चलने वाला हूँ, जिसका नाम है यहाँ से श्रेयंका पाटिल को, और वीसी लेकर के चलने वाला हूँ यहाँ से सीता राणा मगर के ऊपर, या फिर आप यहाँ से हम कश्यप को लेकर के चल सकते हो। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है, फाइनल टीम जो भी होगी वो मैं लाइनअप आने के बाद इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपने टेलीग्राम और चैनल को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। हमारे चैनल का लिंक आप हमारी जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसी के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपसे सबसे पिन किया आपको लिंक मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूजफुल लगा, एक काम कर लेना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आपके लिए फ्री का लाल बटन, इसके लिए हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते थे, सब्सक्राइब करना मत भूलना।